हेलो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं detention of the dead movie के बारे में। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को इसके एक्सप्लेनेशन पसंद आएगी और पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना और वीडियो पे comment करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों, मूवी की स्टार्टिंग में हम एडी नाम के एक लड़के को देखते हैं जो अपने स्कूल की जेनेट नाम की लड़की को काफी ज्यादा पसंद करता है। लेकिन जब जेनेट का बॉयफ्रेंड ब्रेड ये चीज देखता है तो उसे काफी ज्यादा गुस्सा आता है और लास्ट टाइम भी उसने इसी वजह से एडी को काफी परेशान करने की कोशिश की थी और इस बार भी वो एडी को परेशान करने के लिए उसका चश्मा तोड़ देता है। तभी हम ऐश को देखते हैं जो कि क्लास में आकर जिमी के पास जाता है और उसके पास जाकर वो उसे कुछ पिल्स देने की कोशिश करता है जो कि वो नशे के लिए इस्तेमाल करता था। हालांकि इन पिल्स को लेने के लिए जिमी साफ इनकार कर देता है, इसीलिए ऐश क्लास के दूसरे लड़के के पास पहुंचता है। इसी दौरान हमें झलक दिखाई जाती है कि एडी अपनी टीचर से अपनी किसी गलती की माफी मांग रहा था, जिसके चलते उसे डिटेंशन रूम में बुलाया गया था और वो साथ ही साथ ये बात भी कहता है कि प्लीज आप इस बारे में प्रिंसिपल को मत बताइएगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि ऐश जब क्लास के उस लड़के के साथ बैठा हुआ था तो अचानक से उस लड़के के हाथ में हलचल होने लगती है जो कि काफी ज्यादा घिनौनी और खतरनाक दिखाई दे रही थी और वो लोग चीजों को समझ पाते उससे पहले ही वो लड़का एक खतरनाक ज़ॉम्बी में बदल जाता है जो कि काफी ज्यादा डरावना था और वो देखते ही देखते उनके टीचर पर अटैक कर देता है और इस दौरान सब लोग उसे टीचर से दूर करने की कोशिश करते हैं। इस वजह से उसका सर टेबल से टकरा जाता है और वो वहीं पर बेहोश हो जाता है। लेकिन जब वो लोग क्लास से बाहर आते हैं तो देखते हैं कि पूरे ही स्कूल में सारे बच्चे ज़ॉम्बी में बदल चुके हैं और इसी वजह से वो डर कर वापस से क्लास में आ जाते हैं। लेकिन क्लास में आने के बाद देखते हैं कि जो ज़ॉम्बी वहाँ पर गिरा हुआ था अचानक से उठकर खड़ा हो जाता है और उन पर अटैक करने की कोशिश करता है, इसीलिए वो लोग वहाँ से भागने लगते हैं और भागकर ऑफिस में पहुंच जाते हैं। लेकिन वहां पहुंचने के बाद उन्हें पता चलता है कि उनका प्रिंसिपल भी बेरहमी से मारा जा चुका है। इस चीज से वो लोग काफी ज्यादा डर जाते हैं। जिसके बाद वो सभी मिलकर प्लान बनाते हैं कि उन सभी को लाइब्रेरी में छुप जाना चाहिए, क्योंकि उन्हें पता था कि लाइब्रेरी में उन्हें कोई बच्चा नहीं मिलेगा। इसके बाद एडी किसी तरीके से ज़ॉम्बी से बचकर जब लाइब्रेरी के पास पहुंच जाता है तो अपने बाकी दोस्तों को भी आगे बढ़ने के लिए कहता है, लेकिन ज़ॉम्बीज उन्हें देख लेते हैं, इसलिए एडी ज़ॉम्बीज का ध्यान भटकाता है और इस मौके का फायदा उठाकर बाकी सभी लोग लाइब्रेरी के अंदर पहुंच जाते हैं। हालांकि इस दौरान एडी तो फंस चुका था, लेकिन वो किसी तरीके से ज़ॉम्बीज से बचकर लाइब्रेरी तक पहुंच जाता है और फिर वो सभी लाइब्रेरी का दरवाजा अच्छी तरीके से लॉक कर देते हैं। और यहाँ पर उनकी टीचर की भी कंडीशन काफी ज्यादा खराब होती जा रही थी। फिर जब वो लोग देखते हैं कि बाहर भी बहुत सारे ज़ॉम्बीज मौजूद है और उनका बाहर जाना इम्पॉसिबल है, वो इस चीज से काफी ज्यादा डर जाते हैं। इधर हम देखते हैं कि जब उनकी टीचर बेहोश हो जाती है, क्या लोग मर जाती है, तो जेनेट उन्हें माउथ ब्रीथ देने की कोशिश कर रही थी, पर उसी दौरान वो एक ज़ॉम्बी में कन्वर्ट हो जाती है और वो जेनेट को काट पाती उससे पहले ही एडी वहां आकर उसे बचा लेता है। फिर वो सभी जब उन्हें पकड़ते हैं तो उस दौरान वो ब्रेड की उंगली को काट लेती है और इसी वजह से वो सारे मिलकर उनका गला बुरी तरीके से काट देते हैं। और अजीब बात ये थी कि वो अभी तक जिंदा थी। इधर हम देखते हैं कि ब्रेड का हाथ भी धीरे धीरे सड़ रहा था। फिर जब वो सभी बाहर जाने के लिए रास्ता ढूंढने की कोशिश कर रहे थे तो उन्हें आवाज सुनाई देती है कि मौसम बहुत ही ज्यादा खराब हो रहा है और वो चीजों को समझने की कोशिश कर रहे थे कि तभी उन्हें जिमी के चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है और वो उसके पास पहुंचते हैं तो उन्हें पता चलता है कि एक ज़ॉम्बी ने जिमी पर अटैक करके उसे काट लिया है, जिसके चलते अब वो भी इन्फेक्टेड हो जाएगा। हालांकि ब्रैड उस ज़ॉम्बी पर अटैक करके उसे मार तो देता है, लेकिन वो सभी जिमी को लेकर काफी ज्यादा परेशान थे क्योंकि वो जानते थे कि थोड़ी ही देर में जिमी भी एक ज़ॉम्बी बन जाएगा। पर क्योंकि जिमी अपने दोस्तों को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता था, इसलिए वो खुद ही विंडो से बाहर कूद जाता है। बाहर उसे ज़ॉम्बी नोच नोच कर खाने लगते हैं, जिसके बाद वो सभी मिलकर साथ में मस्ती करने लगते हैं। लेकिन तभी हम अचानक से देखते हैं कि बाहर से एक हाथ आकर जेनेट पर अटैक कर देता है, जिस चीज से वो काफी ज्यादा घबरा जाती है। पर यहाँ पर भी एडी उसे बचा लेता है, लेकिन उसके साथ अच्छा नहीं होता क्योंकि वो हाथ एडी को पकड़ लेता है। लेकिन यहाँ पर जेनेट और विलो एक टेबल की मदद से उस हाथ को तोड़ देते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें विलो और एडी को दिखाया जाता है जो दोनों बैठकर बात कर रहे होते हैं। तो एडी विलो को ये बात बताता है कि मैं उसे बहुत ज्यादा पसंद करता हूँ। विलो उसे यहाँ पर समझाती है कि तुम बहुत ही अच्छा डिजर्व करते हो और वो तुम्हारे लायक नहीं है। इधर हमें झलक दिखाई जाती है कि अब धीरे धीरे ब्रेड का पूरा हाथ खराब होता जा रहा है, इसीलिए वो ऐश के साथ मिलकर बाहर जाने का प्लान बनाता है। हालांकि बाहर जाने के लिए जेनेट बिल्कुल भी तैयार नहीं थी क्योंकि वो ज़ॉम्बी से काफी ज्यादा डर रही थी। फिर जब वो सभी जाने लगते हैं तो जेनेट एडी से भी वहां रुकने की रिक्वेस्ट करती है और एडी उसे मना नहीं कर पाता और वो वहीं रुक जाता है। जिसके बाद एडी और जेनेट को छोड़कर बाकी सभी टनल की मदद से बाहर जाने लगते हैं। पर जब वो लोग टनल से बाहर जाने की कोशिश कर रहे थे तो उसी दौरान विलो को टनल के अंदर एक ज़ॉम्बी चूहा दिखाई देता है, जिससे वो लोग डरकर टनल से बाहर निकल आते हैं। लेकिन ऐश का कुछ सामान छूटने की वजह से वो वापस से टनल में जाता है और वहां पर वो ज़ॉम्बी चूहा उस पर अटैक कर देता है और उसे बुरी तरीके से चबा चबा कर खा जाता है। और इस दौरान वहां खड़े ब्रैड और विलो देखते हैं कि ऐश की सिर्फ टनल से टांगे ही बाहर आकर गिरती हैं और क्योंकि उन दोनों को चारों तरफ से ज़ॉम्बीज घेर लेते हैं, इसीलिए वो उन पैर को उठाकर उन्हें अपना वेपन बनाकर ज़ॉम्बीज का सामना करने लगते हैं। वहीं हम दूसरी तरफ देखते हैं कि एडी और जेनेट एक दूसरे के काफी ज्यादा क्लोज आ जाते हैं, लेकिन तभी वॉलेन दरवाजा नॉक करने लगती है, इसीलिए एडी दरवाजा खोलकर ब्रैड और वॉलेन को रूम के अंदर कर लेता है। पर यहाँ पर हम देखते हैं कि जेनेट एडी को जबरदस्ती एक रूम में ले जाती है। तभी वॉलेन देखती है कि ब्रैड भी अब पूरी तरीके से ज़ॉम्बी बन चुका है, इसीलिए वो अपने दोस्तों को इस बारे में बताने के लिए पहुंचती है। लेकिन जब वो उन दोनों को साथ में देखती है तो वो काफी ज्यादा दुखी हो जाती है क्योंकि वो एडी को पसंद करती थी। जिसके बाद वो तीनों ब्रैड को देखकर काफी ज्यादा डर जाते हैं और जब ब्रैड जेनेट पर अटैक करने की कोशिश करता है तो जेनेट खुद को बचाने के लिए वहां पड़े लकड़ी के एक टुकड़े से उस पर अटैक करके उसे खिड़की से बाहर फेंक देती है। और क्योंकि इस दौरान सारे ज़ॉम्बीज दरवाजे के पास पहुंच चुके थे तो इसलिए उन ज़ॉम्बीज को रोकना नामुमकिन था, जिससे वो तीनों वहां से बाहर निकलने का फैसला लेते हैं। जिसके बाद वो तीनों ज़ॉम्बीज का सामना करते हुए बाहर तो निकल आते हैं, लेकिन वो स्टेयर्स के पास गिर जाते हैं और इस मौके का फायदा उठाकर ज़ॉम्बीज उन तीनों को घेर लेते हैं। इस दौरान हम देखते हैं कि एक ज़ॉम्बी जब एडी पर अटैक करने की कोशिश कर रहा था तो वहां पर वॉलन पहुंचकर उस ज़ॉम्बी की आंख में स्क्रू ड्राइवर घुसा देती है। फिर वो दोनों देखते हैं कि ब्रैड का ज़ॉम्बी भी जेनेट को मारने की कोशिश कर रहा है तो वो वहां पहुंचकर जेनेट को भी बचा लेते हैं। उसी वक्त हमें एस की झलक दिखाई जाती है जो कि काफी ज्यादा खतरनाक और घिनौना दिखाई दे रहा था। फिर हम देखते हैं कि वो ज़ॉम्बी से बचकर जब तीनों भागने लगते हैं तो अचानक से एडी रुक जाता है और विलो से ये बात कहता है कि तुम जेनेट को लेकर यहाँ से जाओ, और साथ ही साथ उसे ये बात भी कहता है कि मेरे लिए सही लड़की तुम हो। ये सुनकर वो काफी ज्यादा खुश होती है। जिसके बाद हम देखते हैं कि जेनेट और विलो जब स्पोर्ट्स रूम में पहुंचते हैं तो वहां पर बहुत सारे ज़ॉम्बीज थे, इनसे बचने के लिए वो दोनों वहां से भागने लगते हैं। वहीं हमें दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि एडी भी नीचे सारे ज़ॉम्बीज का एक एक करके सामना कर रहा था और जब जेनेट और विलो स्टेयर्स की मदद से रूफ पर जाने की कोशिश कर रहे थे तो वहां पर एक ज़ॉम्बी आकर जेनेट के पैर में काट लेता है। वहीं हमें दूसरी तरफ एडी को दिखाया जाता है जो कि ज़ॉम्बीज को मारकर जब स्पोर्ट्स रूम में पहुंचता है तो वहां पर उसे बहुत सारे ज़ॉम्बीज घेर लेते हैं। फिर जब जेनेट और विलो बचकर रूफ पर पहुंच जाते हैं तो वहां पहुंचने के बाद जेनेट विलो से ये बात कहती है कि मैं इस तरीके से ज़ॉम्बी की मौत नहीं मरना चाहती। और जब विलो जेनेट को शूट करने वाली होती है तो वहां पर एडी आ जाता है, जिसको देखकर वो काफी खुश होती है। लेकिन एडी ये बात बताता है कि ज़ॉम्बी कूद नहीं सकते पर वो चढ़ जरूर सकते हैं। इसी दौरान हम देखते हैं कि ज़ॉम्बीज ऊपर चढ़ने लगते हैं। हालांकि एक ज़ॉम्बी को तो विलो शूट कर देती है, लेकिन जब ब्रैड का ज़ॉम्बी उनकी तरफ बढ़ने की कोशिश करता है तो जेनेट वहां आती है और उसे लेकर छत से कूद जाती है। इस वक्त विलो और एडी काफी ज्यादा खुश थे, पर उन्हें ऐसा लग रहा था कि अब उनका यहाँ से बचकर निकलना मुश्किल है। लेकिन तभी उन्हें दिखाई देता है कि वहां पर आर्मी टीम पहुंच गई है, जिसे देखकर वो दोनों काफी खुश होते हैं। पर जब वो दोनों नीचे आते हैं तो वहां पर भी जेनेट एडी पर अटैक कर देती है, जिससे हमें पता चलता है कि एडी भी अब एक ज़ॉम्बी बन जाएगा। और इसी के साथ ये मूवी यहाँ खत्म हो जाती है। दोस्तों उम्मीद करती हूँ आप लोग को इसके एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी और पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना और वीडियो पे comment करना आप बिल्कुल मत भूलिएगा। And thanks for coming and watching.